Vrishabha rashi वाले दोस्तों, ग्रह गोचर के अनुसार अगस्त माह भाग्य, धन, सुख, शांति और समृद्धि लेकर आ रहा है। पिछले समय से शनि की सुख स्थान पर वक्र दृष्टि सुख चैन में भारी कमी कर रही है, लेकिन अगस्त माह में सुख भाव पर दो शुभ और मित्र ग्रहों शुक्र और बुध का संचार शनि की वक्र दृष्टि के अशुभ फलों को दूर कर शुभता प्रदान करेगा। सुख चैन जैसे फल मिलेंगे, घर परिवार में सुख, शांति और खुशियों का प्रवेश होगा, हौसले बुलंद रहेंगे। मैं बिना कोई आलतू फालतू बात किए बगैर सीधी, स्पष्ट और सटीक बात करना अधिक पसंद करता हूँ। वीडियो में विस्तार से अगस्त माह की बात करेंगे। वीडियो महत्वपूर्ण रहने वाली है, वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Vrishabha rashi वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? वीडियो शुरू करने से पहले अगस्त माह में आपकी राशि पर बन रही ग्रह गोचरीय स्थिति पर एक नजर डालते हैं। इस माह ब्रह्मांड के पांच महत्वपूर्ण ग्रह आपकी राशि के केंद्र स्थान पर संचार करेंगे, जो केंद्र स्थान को अत्यधिक मजबूती प्रदान करेंगे। केंद्र स्थान की मजबूत स्थिति हर कार्य में सफलता प्रदान करती है, मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ती है। इनमें से गुरु और मंगल का प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि पर संचार, शुक्र और बुध का चतुर्थ भाव पर संचार, तो कर्मफलदाता शनि का दशम भाव पर संचार, यह भाव कुंडली के केंद्र स्थान है। इसके अलावा ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य का आपकी राशि के पराक्रम भाव पर संचार बेहतरीन रहेगा, यश और पराक्रम में वृद्धि करेगा। पंचम भाव पर केतु ने तो लाभ भाव पर बाहुबली राहु ने मोर्चा संभाला हुआ है। इनमें से राहु की स्थिति अत्यधिक लाभप्रद बनी हुई है, हर कार्य में लाभ प्रदान करने वाली है। गोचर वश अगस्त माह में चार ग्रहों सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र का राशि परिवर्तन है। अन्य ग्रहों की यथास्थिति बनी रहेगी। सबसे पहले बात करते हैं स्वास्थ्य की। आपकी राशि पर गुरु और मंगल का युति योग बुद्धि बल और ज्ञान में वृद्धि के साथ साथ आपको ऊर्जावान बनाएगा। 25 अगस्त तक राशि स्वामी शुक्र का भी सुख स्थान पर संचार स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से उत्तम रहेगा। 16 अगस्त तक आरोग्यकारक सूर्य का पराक्रम भाव पर संचार शारीरिक आरोग्यता प्रदान करेगा, शरीर निरोग रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से सूर्य की स्थिति भी उत्तम बनी हुई है। लेकिन 25 अगस्त को शुक्र का पंचम भाव और अपनी नीच राशि पर केतु के साथ युति योग कुछ शुभ नहीं है। खान पान, साफ सफाई और स्वच्छता पर अधिक ध्यान दें।
मास के अंतिम सप्ताह में एलर्जी और इन्फेक्शन जैसी स्थिति से दूरी बनाए रखें, सतर्क बने रहे। बात करें शिक्षा की तो लंबे समय से आपकी राशि के पंचम भाव पर केतु संचार कर नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा है। अब आपकी राशि के पंचम भाव और केतु दोनों पर गुरुदेव की दृष्टि पड़नी शुरू हो चुकी है, जो सकारात्मक रोल अदा कर रही है। पंचम भाव के स्वामी बुध का भी सुख स्थान पर मित्र ग्रह शुक्र के साथ युति योग विद्यार्थियों के लिए अनुकूल बना रहेगा। शिक्षा के अलावा विद्यार्थी क्रिएटिविटी के क्षेत्र में भी बहुत अच्छा कार्य करेंगे। 25 अगस्त को शुक्र राशि परिवर्तन कर पंचम भाव में प्रवेश कर विद्यार्थियों को क्रिएटिव बनाएगा। इस समय एक्टिंग, डांसिंग, मॉडलिंग, ड्राइंग या अन्य कला के क्षेत्र से जुड़े विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा। बात करें प्रेम संबंधों की तो पंचम भाव पर केतु का संचार प्रेमियों के प्रेम संबंधों को भी प्रभावित कर रहा है, नजर लगाने का कार्य कर रहा है। अगस्त माह में शुक्र और बुध के शुभ गोचर से प्रेमियों के प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। परस्पर प्रेम, प्यार और आकर्षण पहले से अधिक देखने को मिलेगा। पुराने मनमुटाव भी दूर होते दिखाई देंगे। प्रेमी जन के साथ इस माह अच्छा समय व्यतीत करेंगे। घूमने फिरने और मौज मस्ती करने के अवसर मिलेंगे। केतु के प्रभाव से कभी कभार विश्वास में कमी देखने को मिलेगी, लेकिन गुरु की दृष्टि के फलस्वरूप खास कोई परेशानी की बात नहीं है, मामला बिगड़ेगा नहीं। प्रेम संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। बात करें शादीशुदा दोस्तों के दंपत्य जीवन की तो शनि की वक्र दृष्टि दंपत्य सुख शांति को भी नजर लगाने और रंग में भंग डालने का कार्य कर रही है। अगस्त माह में भी शनि का यह काम चलता रहेगा, इसलिए जीवन साथी के साथ बात करते समय क्रोध, वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान दें। दंपत्य जीवन में सुख शांति बनाए रखना आपके हाथों में रहेगा। क्रोध पर नियंत्रण रख छोटी छोटी बातों को तूल देने से बचें। कार्य व्यापार में जीवन साथी का सहयोग और मार्गदर्शन लेना लाभप्रद रहेगा। दंपत्य भाव के स्वामी मंगल और लाभ आपके स्वामी गुरु दोनों का आपकी राशि पर युति योग और दंपत्य भाव पर दृष्टि जीवन साथी के माध्यम से लाभ को दिखा रही है, इसलिए जीवन साथी के साथ सलाह मशवरा कर कार्य व्यापार करना बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं जीवन के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों जैसे भाग्य, धन, संतान, करियर और आर्थिक दृष्टिकोण से अगस्त माह क्या संकेत दे रहा है। आपके भाग्य और करियर दोनों की डोर कर्मफलदाता शनि के हाथ में है। आजकल शनि कर्म भाव पर वक्री अवस्था में संचार कर रहा है। अगस्त माह में भी शनि की उल्टी चाल बनी रहेगी।
शनि की कृपया आपको पल भर में फर्श से उठाकर अर्श तक पहुंचा सकती है, लेकिन शनि की कृपया सरलता से नहीं मिलती है। कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ता है, संघर्ष और मेहनत के रास्ते से गुजरना पड़ता है। फिर एक दिन आपकी अपने कार्यों के प्रति लगन, जिद, जुनून, मेहनत और प्रयासों का पूर्ण फल शनि सफलता के रूप में प्रदान करता है। आज नहीं तो कल आपकी मेहनत रंग लाएगी। शनि के घर देर है, अंधेर नहीं, इसलिए चिंता मुक्त हो जाएं। शनि की कृपया देर से मिलती है, लेकिन जब मिलती है ढेर सारी मिलती है। वृषभ राशि वालों की सफलता के पीछे सदैव शनि का हाथ रहता है। वक्री अवस्था में शनि भाग्य और कर्म दोनों के सुख एवं सहयोग में वृद्धि करेगा। कार्य व्यापार में विस्तार के अवसर मिलेंगे। कार्य व्यापार का विस्तार विदेश तक संभव है, इसलिए वह दोस्त जो विदेश तक कार्य व्यापार का विस्तार करने के इच्छुक हैं उनको विशेष रूप से लाभ मिलेगा या अपने देश में किसी मल्टीनेशनल कंपनी के साथ जुड़कर कार्य कर सकते हैं। विदेश से लाभ के लिए राहु का सहयोग भी आपके साथ बना हुआ है। विदेश कारक राहु का लाभ आप पर संचार विदेशी स्रोतों से लाभ के अच्छे मौके पैदा करेगा। बाहुबली राहु का लाभ आप पर संचार आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान कर रहा है। आय और लाभ की स्थिति मजबूत बनी रहेगी। कर्म भाव पर शनि का उल्टा चलना कार्य क्षेत्र में कभी कभार पंगे पैदा करने का कार्य करेगा। खासकर नौकरी पेशा दोस्तों को अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। अपने व्यवहार पर ध्यान दें। पिछले समय से शनि की चतुर्थ भाव पर वक्र दृष्टि के फलस्वरूप आप मन में सुख चैन की कमी महसूस कर रहे हैं। माता जी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। अगस्त माह में इस समस्या से भी राहत मिलती हुई दिखाई देगी, क्योंकि अगस्त माह की शुरुआत में आपकी राशि के चतुर्थ भाव पर लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों का कारक शुक्र के साथ धन भाव का स्वामी बुध संचार करेगा, जो कि महत्वपूर्ण रहेगा। दोनों की स्थिति से घरेलू सुखों में वृद्धि के साथ साथ भौतिक सुखों का विस्तार होगा। मन में महसूस कर रही सुख शांति की कमी काफी हद तक दूर हो जाएगी। मन में सुख शांति और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। मन उत्साहित है, प्रफुल्लित रहेगा। शुक्र और बुध की शुभता माता जी के सुख, स्नेह और सहयोग में भी वृद्धि करेगी, उनके स्वास्थ्य को बेहतर बनाएगी। शनि की वक्र दृष्टि ने वाहन से संबंधित कोई चिंता परेशानी पैदा की है, वाहन बार बार खराब हो रहा है तो उस चिंता परेशानी से भी बाहर आएंगे। शुक्र और बुध की शुभता वाहन सुख प्रदान करेगी। उत्तम वाहन सुख के योग बनेंगे। व्यापारी दोस्तों को जनता का सुख, स्नेह और सहयोग प्राप्त होगा। इससे व्यापार में तेजी आएगी। उधर पराक्रम भाव पर प्रतापी सूर्य का संचार यश, पद, प्रतिष्ठा और पदोन्नति के अनुकूल अवसर प्रदान करेगा। अगस्त माह की शुरुआत से ही सूर्य की पराक्रम भाव पर स्थिति बनेगी। 16 अगस्त तक सूर्य की यह स्थिति बनी रहेगी। पराक्रम भाव पर सूर्य के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। सरकार, राज्य, उच्च पदवी, मान सम्मान, पिता और आरोग्य कारक सूर्य का पराक्रम भाव पर संचार मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि करेगा। यश और पराक्रम बढ़ेगा। समाज के महत्वपूर्ण और प्रभावशाली लोगों के साथ मेलजोल और मित्रता बढ़ सकती है। वह भी आपके साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार करते हुए दिखाई देंगे। अधिकार पसंद सूर्य की प्रसन्नता समाज में आपके भी प्रभाव और अधिकार क्षेत्र का विस्तार कर सकती है। सरकारी कार्यों में सफलता मिलेगी। व्यापारी दोस्तों को भी सरकारी नीतियों से लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना है तो 16 अगस्त से पहले करना अधिक बेहतर रहेगा। 16 अगस्त को सूर्य राशि परिवर्तन कर चतुर्थ भाव अपने भाव में प्रवेश कर जाएगा। इस समय सूर्य मजबूत स्थिति में रहेगा, फिर भी सरकारी लफड़े से दूरी बनाकर रखें, मान सम्मान का खास ध्यान रखें, क्योंकि इस समय सूर्य और शनि का दृष्टि संबंध बनेगा। सूर्य पर शनि की वक्र दृष्टि पड़ेगी, जो कि अधिक नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर सकती है। इससे सूर्य की स्थिति कुछ कमजोर रहेगी। अब कर्म भाव के साथ सरकार और राज्य कारक सूर्य शनि के वक्र प्रभाव क्षेत्र में रहेगा, जो सरकारी कार्यों में विघ्न और बाधा को दिखा रहा है। सरकारी नौकरी से जुड़े दोस्त खास सतर्क रहें। कार्य क्षेत्र में अपने से विरोधाभास रखने वालों से दूरी बनाकर रखें। वह आपके मान सम्मान में कमी करने और आपकी टांग खींचने के पुरजोर प्रयत्न करेंगे। खासकर 16 अगस्त के बाद उनसे दूरी बनाए रखें। आपके महत्वपूर्ण कार्य जब तक पूर्ण ना हो जाएं, किसी के आगे खुलासा ना करें, गुप्त रहने दें, नहीं तो बने बनाए कार्य प्रभावित हो सकते हैं। 22 अगस्त को बुध भी राशि परिवर्तन कर वक्री अवस्था के कारणवश एक भाव पीछे पराक्रम भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब बुध की इस स्थिति का सोशल मीडिया से जुड़े दोस्तों को लाभ मिलेगा। वह अपने बुद्धिबल और क्रिएटिविटी के दम पर सोशल मीडिया पर अच्छा कार्य करेंगे। नेम और फेम में वृद्धि होगी। बुध के बाद राशि परिवर्तन शुक्र का है। 25 अगस्त तक हर प्रकार के सुखों के कारक शुक्र का सुख स्थान पर संचार बेहतरीन रहेगा। लग्जरी लाइफस्टाइल में वृद्धि करेगा। 25 अगस्त को शुक्र भी राशि परिवर्तन कर पंचम भाव में प्रवेश कर जाएगा। पंचम भाव पर भी शुक्र के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। संतान सुख में वृद्धि होगी।
निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों को भी शुक्र की स्थिति का लाभ मिलेगा। शुक्र के राशि परिवर्तन से उधर अब केवल सूर्य और शनि का दृष्टि संबंध बनेगा, जो कि अधिक नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर सकता है। दोनों अपने अपने भाव पर संचार कर रहे हैं, दोनों की स्थिति मजबूत बनी हुई है, लेकिन दोनों में से कोई भी कम नहीं है, इसलिए सतर्क बने रहें। अगस्त माह में अंतिम राशि परिवर्तन मंगल का है। 26 अगस्त को मंगल भी राशि परिवर्तन कर द्वितीय भाव में प्रवेश कर जाएगा। इस भाव पर मंगल आपकी वाणी में कठोरता और क्रूरता का भाव पैदा करेगा। एक तो सूर्य और शनि का दृष्टि संबंध, सूर्य पर शनि की वक्र दृष्टि, दूसरा मंगल का वाणी भाव पर संचार, एक करेला दूसरा नीम चढ़े जैसा कार्य करेगा। इसलिए जोश जोश के साथ होश भी बनाए रखें, वाणी के दुरुपयोग से बचें, बुद्धि विवेक से सोच विचार कर धैर्य एवं संयम पूर्वक कार्य करें। खासकर नौकरी पेशा दोस्त उच्च अधिकारी वर्ग के साथ बात करते समय वाणी पर संयम बनाए रखें। आपकी राशि के लिए गेम चेंजर का कार्य करने वाला ग्रह कर्म फलदाता शनि है, इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में शनि की जय जयकार करते जाएं, साथ में लाइक शेयर कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।